हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel naukari wala में। आज जो वैकेंसी आ रखी है बेसिकली यहाँ पे Neyveli Lignite Corporation of India Limited NLC के द्वारा बहुत ही बढ़िया नोटिफिकेशन आउट किया गया है डिप्लोमा बीबीटेक के लिए। और ये जो कंपनी है नवरत्न कंपनी की कैटेगरी में ये आती है। इन्होंने जो नोटिफिकेशन आउट किया है वो बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट के लिए किया है, तो फ्रेशर इसको अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा और आपका एक परमानेंट जॉब रहेगा, कोई अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम ये नहीं है और एक परमानेंट जॉब के लिए इन्होंने नोटिफिकेशन आउट किया है। साथ ही साथ यहाँ पे विदाउट गेट स्कोर कार्ड आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो बढ़िया बात यह है कि गेट स्कोर कार्ड भी यहाँ पे नहीं मांगा और जो सिलेक्शन आपका होगा वो आपका सीबीटी एग्जाम के बेस पे रहेगा। और अगर सीबीटी एग्जाम होगा तो उसका सिलेबस क्या रहेगा, नेगेटिव मार्किंग होगा कि नहीं होगा, एग्जाम सेंटर कौन कौन से आपको मिलेंगे, ये सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो के अंदर डिटेल से बताऊंगा। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक आप अच्छे से पूरा देखिएगा। तो चलिए पूरा डिटेल से समझ लेते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक तो बनता है। पहली बारी चैनल पे विजिट कर रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, इससे आपको फायदा मिलेगा। जब मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा और आप लोग उसे डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। तो आइए नोटिफिकेशन की तरफ चलते हैं। तो मैं आपको डायरेक्टली इनके ऑफिशियली नोटिफिकेशन पे लेके आ चुका हूं और ये जो नोटिफिकेशन है एक शॉर्ट नोटिफिकेशन यहाँ पे इन्होंने जारी किया है। अभी आपको कहाँ मिलेगा, जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर आता है, रोजगार समाचार पत्र आता है, उसके अंदर आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। अब ये नोटिफिकेशन आउट किया गया है NLC India limited के द्वारा, Neyveli Lignite Corporation of India Limited के द्वारा ये नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। नवरत्न कंपनी की कैटेगरी में आता है और ये आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पे इन्होंने साइड में प्रोवाइड करवा दिया है। दो टाइप की पोजीशन यहाँ पे रहेगी। पहला जो पोजीशन है वो आपका रहेगा जूनियर ओवरमैन ट्रेनिंग की पोजीशन आपको मिलेगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं जूनियर ओवरमैन ट्रेनिंग की पोजीशन आपको मिलेगी। दूसरा जो पोजीशन है वो माइनिंग सरदार के पदों पर यहाँ पे वैकेंसी निकाली है। तो जूनियर ओवरमैन ट्रेनी है उसका ग्रेड पे अलग होगा और माइनिंग सरदार है उसका ग्रेड पे अलग आपको देखने को मिलेगा। तो दोनों को हम डिस्कस करेंगे वीडियो के अंदर। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ये इसके अंदर लोकेशन क्या क्या रहने वाला है। तो एक वैकेंसी के अंदर जो लोकेशन रहेगा वो आपका उड़ीसा का रहेगा, दूसरी के अंदर आपका जॉब लोकेशन झारखंड का आपको देखने को मिलेगा। ऊपर ऊपर कंपनी का डिटेल दे रखा है, हम इसको नहीं देखेंगे। अब हम यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले कि आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और क्या रहने वाला है। तो यहाँ पे इन्होंने पूरा चार्ट मेंशन कर रखा है, जैसे कि यहाँ पे इन्होंने पोस्ट के बारे में बता दिया है, ये आपका स्केल पे क्या रहेगा और ये आपका प्रोजेक्ट स्टेट क्या रहेगा, नंबर ऑफ पोस्ट क्या रहेगा। तो ये आपका रहेगा जूनियर ओवरमैन ट्रेनिंग। इसका जो सैलरी रहता है 31,000 रुपये से लेके 1 लाख रुपए के बीच में रहता है। S1 grade pay आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके अलावा यहाँ पे आपका जो प्रोजेक्ट स्टेट है वो आपका रहेगा तालाबीरा जो कि उड़ीसा में है और इसके अंदर वैकेंसी आपकी 3। दूसरी वैकेंसी है माइनिंग सरदार की पोजीशन है, इसमें भी आपका ग्रेड पे रहेगा SG1, जो कि यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है। और इसका सैलरी होता है 26,000 रुपये से लेके 1,10,000 रुपये के बीच में। जॉब लोकेशन सेम रहेगा, तालाबीरा उड़ीसा। 10 वैकेंसी इन्होंने यहाँ पे निकाली है। उसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में, तो यहाँ पे अगली जो वैकेंसी है वो अलग जॉब लोकेशन के लिए निकाली गई है, जिसका जॉब लोकेशन जो आपको देखने को मिलेगा वो आपका रहेगा यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है पचवारा झारखंड का। और इसके अंदर भी दो टाइप की पोजीशन है, जूनियर ओवरमैन ट्रेनिंग और माइनिंग सरदार। सैलरी सेम है, बस जॉब लोकेशन यहाँ पे अलग आपको देखने को मिलेगा। ये एक शॉर्ट नोटिफिकेशन है, इससे बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा कि इसका क्वालिफिकेशन क्या है, क्योंकि इन्होंने एक शॉर्ट नोटिफिकेशन निकाला है। ये जो वैकेंसी है 2023 में भी आउट की गई थी। हम उस नोटिफिकेशन को रेफरेंस मानते हुए पहले हम देख लेते हैं कि इसका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, इसका सिलेबस क्या है, सिलेक्शन कैसे इसमें करवाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम 2023 के नोटिफिकेशन को रेफरेंस मानते हुए देख लेते हैं। तो मैंने 2023 का नोटिफिकेशन ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, पहले हम उसको अच्छे से देख लेते हैं कि इसका क्वालिफिकेशन और क्या रहेगा। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे, मैंने 2023 का नोटिफिकेशन डाउनलोड कर रखा है। ये 2023 का नोटिफिकेशन इसलिए डाउनलोड किया है ताकि हम उस पोस्ट के लिए क्वालिफिकेशन को देख लेते हैं रेफरेंस मानते हुए। ये 2023 में भी नोटिफिकेशन आउट किया गया था NLC India limited का। और अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे जॉब लोकेशन अलग है, बाकी पोजीशन सेम है, सैलरी सेम है। तो यहाँ पे दो टाइप की पोजीशन है। ये आपका जूनियर ओवरमैन ट्रेनिंग जिसको अभी हमने देखा था S1 grade pay के अकॉर्डिंग सैलरी मिलता है, और ये आपका रहा यहाँ पे माइनिंग सरदार की वैकेंसी है इसका। तो अगर हम दोनों को यहाँ पे देखें कि इसका क्वालिफिकेशन और क्या है, तो हम अच्छे से पहले देख लेते हैं। ये तो आपकी सैलरी और इन्होंने मेंशन कर रखी है, तो हमको मेनली रिक्वायरमेंट है इसका क्वालिफिकेशन और जानने की कि कौन कौन इसको अप्लाई कर सकता है। देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन की तरफ अगर हम चले तो हमारा मेन फोकस है ये दो पोस्ट पे, क्योंकि इन्हीं की अभी वैकेंसी आउट की गई है। जूनियर ओवरमैन ट्रेनिंग की जो पोजीशन है उसके अंदर इन्होंने जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा है, डिप्लोमा कर रखा है माइनिंग के अंदर या फिर माइनिंग इंजीनियरिंग के अंदर या फिर इससे इक्विवेलेंट किसी भी यहाँ पे ब्रांच में, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और वैलिड ओवरमैन सर्टिफिकेट आपको आपके पास होना चाहिए जो कि DGMS के द्वारा ये अप्रूव किया जाता है। तो इस सर्टिफिकेट आपके पास यहाँ पे होना जरूरी है।
उसके अलावा अगर बात करें माइनिंग सरदार की जो वैकेंसी है उसके लिए, तो इसमें बोला गया है अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है या फिर अगर आपने कर रखा है BTech तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। Any subject other than mining engineering तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और आपके पास माइनिंग सरदार का सर्टिफिकेट होना चाहिए जो कि DGMS के द्वारा यहाँ पे अप्रूव किया जाता है। या फिर और में मेंशन कर रखा है कि अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है विथ ओवरमैन सर्टिफिकेट के साथ तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और वैलिड फर्स्ट एड सर्टिफिकेट आपके पास होना जरूरी है। तो ये सारे सर्टिफिकेट यहाँ पे रिक्वायर्ड है, ये सर्टिफिकेट के बिना आप इसको अप्लाई नहीं कर सकते। तो जिन बच्चों के पास अगर सर्टिफिकेट है वही कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। उसके अलावा अगर हम बात करें कि इसके अंदर आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और क्वालिफिकेशन के अंदर कितने परसेंटेज मांगे हैं, तो ध्यानपूर्वक देख लेना, मैंने हाईलाइट कर रखे सारे पॉइंट। तो सबसे पहले जो बात आती है यहाँ पे माइनिंग सरदार के लिए, तो माइनिंग सरदार के लिए इन्होंने बोला है कि डिप्लोमा और डिग्री के अंदर आपके 50% होने चाहिए। किसके लिए? UR, OBC और EWS candidate के। अगर आप यहाँ पे माइनिंग सरदार के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके 50% होना चाहिए UR, OBC और EWS category के अंदर। और अगर आप SST candidate हैं तो आपके अगर 40% है तो भी इसको अप्लाई कर पाएंगे। उसके अलावा अगर आप अप्लाई कर रहे हैं जूनियर ओवरमैन के लिए, देखिए यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है, अगर आप अप्लाई कर रहे हैं जूनियर ओवरमैन के लिए तो आपके जो परसेंटेज है 50% यहाँ पे होने चाहिए UR, OBC और EWS candidate के लिए। और जो SST candidate हैं वो अगर यहाँ पे पास है नॉर्मली तो भी 40% उन्होंने बोला है कि 40% है वो इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आपका परसेंटेज क्राइटेरिया है। उसके अलावा अगर हम बात करें कि इसका एज लिमिट क्या रहता है, तो यहाँ पे जो आपकी पोजीशन है S1 grade के अंदर जो आपका UR के लिए 30 साल रहता है, बाकी रिलैक्सेशन आपको दिया गया है। और SG1 जो ग्रेड है उसका यहाँ पे 30 साल है, बाकी यहाँ पे एज रिलैक्सेशन 3 साल का 5 साल का आपको यहाँ पे दिया गया है। उसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे कि इसका सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होता है और सैलरी क्या रहती है, देखिए S1 grade pay के अकॉर्डिंग जो सैलरी रहता है 7.80 लाख रुपीस पर यहाँ पे ईयरली आपको मिलता है, मतलब कि लगभग 8 लाख रुपए के करीब। और जो SG1 है उसका जो सैलरी रहता है 6.5 लाख रुपए एनुअल CTC आपको यहाँ पे मिलता है। उसके अलावा अगर हम बात करें कुछ और पॉइंट के बारे में, तो यहाँ पे जो आपका सिलेक्शन होगा उसके बारे में देख लेते हैं कि सिलेक्शन कैसे होगा, ये सबसे इम्पॉर्टेंट है। तो सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में अगर हम जानें तो यहाँ पे सिलेक्शन जो आपका होगा वो आपका रिटन टेस्ट होगा 100 मार्क्स का, ठीक है। और जो पेपर फर्स्ट रहेगा तो इसमें कितने पार्ट होंगे, इसमें दो पार्ट होंगे। तो पार्ट फर्स्ट रहेगा वो आपका 30 क्वेश्चन का रहेगा, जिसमें आपका जनरल एप्टीट्यूड, क्वांट आएगा, रीजनिंग आएगा और जनरल अवेयरनेस आएगा।
और जो पार्ट सेकंड होगा वो आपका रहेगा 70 मार्क्स का। इसके अंदर आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड आपसे सवाल पूछे जाएंगे और क्वेश्चन पेपर जो रहेगा वो आपका ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में रहेगा, हिंदी में आपको नहीं मिलेगा, इंग्लिश में रहेगा। और इसके अंदर किसी भी टाइप का नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं है, तो आप सारे क्वेश्चन भी अटेंड कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है। उसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे कि आपका जो यहाँ पे रहेगा, तो ये सब कुछ मैंने आपको इसका एग्ज़ाम पैटर्न और सब कुछ बता दिया। और एग्ज़ाम होने के बाद आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। और इसका फीस भी हम देख लेते हैं कि इसका एप्लीकेशन फ़ीस क्या है। तो यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस भी आपको पे करना रहेगा। तो जो एप्लीकेशन फ़ीस है जूनियर ओवरमैन के लिए, जो यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस होगा वो आपका 595 रुपये आपको पे करना पड़ेगा, जो कि इन्होंने मेंशन कर रखा है। बाकी जो माइनिंग सरदार की वैकेंसी है उसका कैटेगरी वाइज यहाँ पे फीस स्ट्रक्चर अलग अलग होगा। जैसे कि अगर आप UR EWS OBC candidate हैं और जूनियर ओवरमैन ट्रेनिंग के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको 595 रुपये पे करने पड़ेंगे। बाकी SST candidate, PWD candidate हैं या फिर डिपार्टमेंटल एक्स सर्विसमैन है तो आपको 295 रुपये पे करने पड़ेंगे जूनियर ओवरमैन ट्रेनिंग के लिए। माइनिंग सरदार के अंदर अगर आप UR EWS OBC candidate हैं तो 486 रुपये पे करने पड़ेंगे। और अगर आप SST या फिर PWD या फिर एक्स सर्विसमैन है तो आपको 236 रुपये यहाँ पे पे करने पड़ेंगे। तो इसका एप्लीकेशन फीस भी यहाँ पे आपको पे करना रहेगा। I hope आपको पूरा डिटेल यहाँ पे समझ में आया होगा जो कि हमने देखा है। और ये सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पे चाहिए होंगे। और ये जो हमने रेफरेंस ली है वो आपका 2023 का नोटिफिकेशन है। अभी तक इसका फुल नोटिफिकेशन आउट नहीं किया गया है। इसका फुल नोटिफिकेशन आपको जल्दी NLC की ऑफिशियली वेबसाइट पे आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी जो शॉर्ट नोटिफिकेशन आउट हुआ है उसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे ऐड हो सकते हैं, व्हाट्सएप चैनल पे जुड़ सकते हैं। दोनों के लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी प्रोवाइड करवा दिए हैं। ये नोटिफिकेशन आपको वहाँ पे भी देखने को मिल जाएगा। और इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। ऑल the very best, जय हिंद।